मता की क्यूं भई करनाल वालों की आवाज को क्या हो गया है 400 बार करना है या नहीं करना है मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है तो भले आदमी ऐसी आवाज नहीं चलती मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाईए अंत तक सभी लोग दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी भीचे और प्रचन्द वाद से बोलिए जय श्री राम जय जय श्री राम चिल चिलाती धूप में इतनी बड़ी संख्या में आये हुए प्यारे भाईों, बेनों, माताओ और मेरे जिगर के टूकडे जैसे यूवा मित्रों आप सभी को नमस्कार भाईों, बेनों आज में इस लोग सबाद चुनाव शुरू ओने के बाद पहली बार हरियाने में आया हुँ और दानवीर कर्ण की नगरी करनाल में आया हुँ पूरी हरियाना की जन्ता को मैं हाद जोड कर प्रणाम करना चाहता हूँ मैं मेरी बात की शुरूआत मंजी साब गुरुद्वारा पक्का पुल दाम पाथरी माता मंदीर चुलकाना दाम हतीरा मंदीर स्वामी भिशम जी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की शुरूआत करना चाहता हूँ भायो बेनो हरियाना पूरे देश की भूख बांगने वाले कुछ राज्यों में से एक है देश भर में अन के बंडार बर रहते हैं इसमें सबसे बड़ा योगदान मेरे हरियाना के किसानों का है इसके साथ साथ देश की सिमाओं की सुरक्सा आज हम निश्चीन तोकार चैन की निन्द सो रहे हैं क्योंकि मेरा हरियाना का वीर जवान सिमा पर भारत माता की रक्सा करता है और तीसरा खेल कोई भी हो खेला कहीं भी जाता हो राष्ट्रिय हो अंतर राष्ट्रिय हो मैडगलों की सुचु देखे तो मेरे हरियाना के धाकड खिलाडी नंबर वन दिखाई पर